Welcome back as friends. तो आज इस वीडियो में बहुत बड़ा अपडेट लेकर आ चुका हूं जिसका आप लोगों को बेसब्री से इंतज़ार था। तो इस ओवरऑल प्रोसीजर का लास्ट फेज़ एक्टिव हो चुका है, जिसे हम चॉइस लॉक ऑप्शन बोलते हैं, और चॉइस लॉक ऑप्शन एक्टिव हो चुका है। अब जिस भी बच्चों का डाउट है चॉइस लॉक को लेकर, जो डर रहे थे कि चॉइस लॉक आएगी कि नहीं आएगी, बहुत कंफ्यूज थे, तो चॉइस लॉक का ऑप्शन आपने सामने इंटरफेस में देख लिया होगा, आ चुका है। आप सभी लोग अपना अपना लॉगिन करिएगा दोबारा से, और कोई भी अगर आपको चॉइस फिलिंग में मॉडिफिकेशन करना है तो मॉडिफिकेशन के बाद जब आप सेटिस्फाइड हो जाएं कि मुझे फाइनली चॉइस लॉक करना है, तभी चॉइस लॉक करिएगा, क्योंकि इसके बाद कोई मॉडिफिकेशन नहीं हो पाएगा, जहाँ तक अभी तक मैंने ऐसा देखा है। बट अगर चॉइस लॉक के बाद भी मॉडिफिकेशन हो रहा है तो, तो ये बहुत अच्छी बात है, बट ऐसा होता नहीं है। चॉइस लॉक फाइनल लॉक होता है जिसके आप जिसके बाद आप मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हैं। बट चलिए कोई बात नहीं, जैसा भी होगा वो आप देख लीजिएगा, लॉगिन करके देख लीजिएगा, और उसके बाद अपना चॉइस लॉक, जिसे भी चॉइस लॉक करना है, but make sure choice lock आपको करना ही करना है, ठीक है ना। फाइनल फेज़ है ये आपका, चॉइस लॉक आप, अब आपको कर देना है। जो पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हैं, अब उन्हें कोई मॉडिफिकेशन चॉइस फिलिंग में नहीं करना है, तो वो अपना अब चॉइस लॉक करके रख लें, कोई लास्ट डेट का वेट ना करें, ठीक है ना। तो मैं ये आपको मैसेज देना चाहता था और ये अपडेट थी जो मैंने आपको अब दे दी है। अब आप एक चीज़ देख लीजिए, जब आप चॉइस फिलिंग करेंगे और उसके बाद जब आप फाइनल सबमिट करके या जो भी अगर चॉइस लॉक का डायरेक्ट ऑप्शन आ रहा है तो चॉइस लॉक करके आप जब प्रिंट करेंगे या चॉइस लॉक कर देंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा बनके, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर बहुत बच्चों को डाउट होने वाला है, क्योंकि चॉइस लॉक के बाद सीधे ये इंटरफेस खुल रहा है प्रिंट वाला, जो कि पहले भी ऐसा हो रहा था। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये ऑप्शन आज ही अपडेट हुआ है, तो ये थोड़ा सा मे बी वेट लेगा, ठीक है ना, प्रॉपर वर्क करने में, तो आप लोग इसकी टेंशन ना लें, बट आप चॉइस लॉक कर कर रख लें, क्योंकि अगर ये ऑटोमेटिकली एक्टिव होता है तो आपकी ऑटोमेटिकली भी चॉइस भी लॉक हो जाएंगी, ठीक है ना। तो आपको चॉइस लॉक करके रख लीजिए, इसकी टेंशन मत लीजिए। जब ये वर्क प्रॉपरली करेगा तो आपका आराम से ये इस फेज़ कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है ना। अब एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, जब आप मॉडिफिकेशन करेंगे चॉइस फिलिंग में तो आपके प्रिंट फॉर्म में जब ये आप प्रिंट करेंगे तो उसके बाद ये मॉडिफिकेशन की डिटेल्स आएंगी इस तरीके से, किस डेट में किया और किस टाइम में आपने मॉडिफिकेशन किया है अपनी चॉइस फिलिंग में, ठीक है ना। तो ऐसे मॉडिफिकेशन डिटेल्स भी आएंगी, ठीक है। तो अगर इसको लेके भी किसी का डाउट होगा तो वो क्लियर हो गया होगा। So please like, share and subscribe this channel. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो, मैं पहले ही बनाने की सोच रहा था वो, बट ये इंपॉर्टेंट अपडेट थी तो मैंने सोचा इस वीडियो को बना देता हूँ। बट अब जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो इम्पोर्टेंट है, तो please stay tuned. Till then take care, all the best and bye bye.